नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे bearing की क्लियरेंस के बारे में। bearing की क्लियरेंस कितने प्रकार की होती है, कैसे इसको मेजर किया जाता है, bearing के किस पार्ट में इस क्लियरेंस को देखा जाता है और इसके कम या ज्यादा होने पे bearing पे क्या इंपैक्ट यानी क्या प्रभाव पड़ता है। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। 500 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो आगे हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि bearing clearance होता क्या है। दोस्तों bearing clearance bearing की इनर रेस, रोटेटिंग बॉल्स और उसकी आउटर रेस, इसके बीच में जो क्लियरेंस होती है या फिर हम इसको बोल सकते हैं कि इनके बीच में जो प्ले होती है उसको bearing clearance कहते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे comment करके आप पूछ सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि bearing की जो ये क्लियरेंस होती है वो कितने प्रकार की होती है। दोस्तों जो bearing clearance होती है वो दो प्रकार की होती है, एक तो होती है रेडियल क्लियरेंस और दूसरी होती है axial clearance. Radial clearance is the play between the raceway and rotating balls perpendicular to the bearing axis. अगर हम इसको सिंपल भाषा में देखें तो अगर bearing का जो इनर रेस होता है उसको अगर हम पकड़ेंगे और उसको ऊपर नीचे मूवमेंट करेंगे तो जो प्ले हमको महसूस होगी वो रेडियल क्लियरेंस है, यानी जो ऊपर नीचे की प्ले है उसको हम रेडियल क्लियरेंस बोलते हैं। तो अभी हम एक्सियल क्लियरेंस देख लेते हैं। Axial clearance is the play parallel to bearing axis, यानी अगर हम bearing के इनर रेस को पकड़कर उसको आगे पीछे मूवमेंट करके जो प्ले हमको महसूस होगी उसको हम एक्सियल क्लियरेंस बोलते हैं। यानी जो आगे पीछे की जो प्ले है वो है एक्सियल क्लियरेंस और जो ऊपर नीचे की प्ले है वो है रेडियल क्लियरेंस। तो उम्मीद है कि ये दोनों क्लियरेंस आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। तो अभी हम देखेंगे जो bearing नंबर के साथ में एक सफिक्स कोड लिखे होते हैं जैसे कि सी एन, सी थ्री, इनका क्या मतलब होता है। दोस्तों ये जो सफिक्स कोड लिखे होते हैं ये bearing की क्लियरेंस को इंडिकेट करते हैं कि जैसे कि सी एन होता है इसका मतलब होता है कि ये जो bearing है ये नॉर्मल क्लियरेंस रेंज का है, और इसके ऊपर अगर सी थ्री है तो ग्रेटर देन नॉर्मल यानी कि नॉर्मल से ज्यादा क्लियरेंस का bearing है, C four greater than C three और C five greater than C four, यानी अगर हम नॉर्मल रेंज से ऊपर जाएंगे तो क्लियरेंस बढ़ेगी, सी थ्री में उससे ज्यादा, सी फोर में उससे ज्यादा। और अगर हम सी एन यानी नॉर्मल रेंज से नीचे की तरफ जाएंगे सी टू या फिर सी वन, तो जो क्लियरेंस होगी रोटेटिंग बॉल्स और इनर रेस आउटर रेस के बीच में तो वो क्लियरेंस कम होगी। मोस्टली जो इंडस्ट्री में सी थ्री क्लियरेंस के bearing यूज किए जाते हैं। दोस्तों bearing की क्लियरेंस को आप फीलर गेज के द्वारा मेजर कर सकते हैं और bearing को माउंट करते समय आपने ये ध्यान में रखना है कि bearing को अगर आप हाउसिंग में इतना टाइट फिट कर देंगे तो उसका सीधा इंपैक्ट उसकी क्लियरेंस पे पड़ता है। यानी अगर bearing हाउसिंग में बहुत ज्यादा टाइट फिट होगा तो उसकी जो क्लियरेंस होगी बॉल और इनर रेस आउटर रेस के बीच में तो वो कम हो जाएगी। तो इससे bearing का जो फ्रिक्शन है वो बढ़ेगा उसका जो टेम्परेचर होगा वो भी बढ़ेगा और bearing आपका स्ट्रेस में काम करेगा, तो इससे जो bearing की लाइफ है वो भी कम हो जाएगी। तो bearing माउंट करते समय आपको यह ध्यान में रखना है कि bearing की जो फिटिंग है वो ना ज्यादा टाइट होनी चाहिए और ना ही ज्यादा लूज होनी चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.